Hello everyone, welcome back to my channel So, आज की इस यूड़े में आपको बताँगा कि Automatic car कैसे ड्राइब करी जाती है Manual और Automatic में क्या difference रहता है चलाने के इसाफ से कैसे gear change करते है अलग-अलग टाइप के जो transmissions आते हैं कुछ-कुछ अलग-अप्शन होती है पैडल shifter हो गए तो यह सब क्या होते हैं इन्हें कैसे यूज़ करते हैं Automatic गाड़ी बेसिकली आप कैसे ड्राइब कर सकते हैं क्योंकि जो एक बंदा जो manual गाड़ी जलाता आ रहा है उसके लिए Automatic car चलाने में थोड़ी बहुत दिक्कत आ जाती है क्योंकि इसके अंदर एक तो सुर्फ दो पैडल्स होते हैं एक्सलेटर का और ब्रेक का क्लच का इसमें होता ही नहीं है तो और जो थोड़ी वह चीज़े है कार को स्टार्ट कैसे करते है Automatic कार को तो वह सब बेसिक चीज़े जो है डिफरेंट ट्रांस्मिशन्स क्या होते है Automatic में भी अलग-अलग टाइप्स क्या आते है AMT आता है वह प्रपर Automatic नहीं होता CVT आता है Talk Converter होता है DCT होता है Dual Fletch Transmission तो यह क्या होते है Isleated मैंने वीडियो बना रखे है वह आप चेक आउट कर सकते है तो जहां पर जैसे यह जो है Smart Key वाली कार है इसमें Smart Key होता है कोई हमें Manually ऐसे Key Insert नहीं करनी पड़ती जो हमें पहले करनी पड़ती थी तो वह है और Push Start बटन यहां पर लगा हुआ है तो नीचे जैसे आप देख सकते है कि यहां पर सिर्फ दो पेडल है एक Accelerator का और एक Brake का बस यह दो ही पेडल है और यहां पर एक Dead Pedal दिया हुए जहां पर आपने अपना Left Leg जो है वह रेस्ट पर रखना है सबसे Important चीज यहां पर यही होती है कि यह वाली जो लेग है आपकी Left Leg इसको आपने कभी भी ड्राइब करते हैं समय यूज नहीं करना यह सब रेस्ट के लिए होती है आपको कोई गेर चेंज नी करने आप जो ट्राफिक में चला सकते हैं और एक और ट्राफिक में भी बहुत अच्छा फीचर होता है Automatic कार्ट के अंदर वह भी मैं आपको आगे जाके बहुता हुँआ क्या होता है Crawling Mode होता है Crawl Mode तो उसमें बाद में बात करेंगे तो यहां पर यह मेन सबसे पहले तो आपने यह कभी नियूज करना क्योंकि जो नए-ने Automatic कार्ट चलानी शुरू करते हैं सबसे बड़ी गलती हो क्या करते हैं चलाते हैं समय कभी Panic Breaking करनी पड़गी तो हट-बड़ा हट में वो Left Pair को दबाने कुश करते हैं क्लच के लिए जो उनको गेर डाउन करने की जुरूत लगती है तो वो क्या करेंगे हैं क्लच की जगा ना यहां पर ब्रेक पर चला जाता है और Left Pair से हम क्लच दबाते हैं मैनुवल में तो वो थोड़ा हाड होता है comparatively ब्रेक से तो हमारे Left Leg ब्रेक बहुत जादा प्रेस करते हैं तो ब्रेक बहुत तेज लग जाती है इस पैर से और पीछे अगर आपके कोई आ रहा हो तो accident हो सकता है एकदम sudden braking की वज़े से तो हमसे most important thing है कि आपने इस leg को जो है Left leg को कभी नहीं यूज़ करना राइट पहर से ही आपने राइट लेक से brake और accelerator जो normal हम जोनों समभालते है manual में भी वैसे ही समभालना है सब बात करें कि आपको जो ये push start stop हली गाडियां होती है automatic में वो आपको कैसे start करना है वैसे मैंने इस leg वीडियो मना रखी कि ski की क्या features होती है वो आप check out कर सकते हैं वीडियो तो start करने के लिए आपने brake प्रेस करनी है और engine start stop का बटन प्रेस करना है बस car जो है वो start हो जाएगी बस और कुछ भी करने की जुरूत नहीं होती अगर आपने बंद करना है बंद करना तो वो ऐसे basic होता है अगर आपके पास smart key नहीं है आपकी कार के अंदर नॉर्मल की है जो नॉर्मल की इंसर्ट करते थे प्रपर की है तो वो कैसे start होगी तो उसके अंदर भी same procedure होता है आपने brake प्रेस करिए है और key को आप घुमाओगे तो आपकी कार जो है वो start हो जाएगी सो अब बात करते की कैसा दिखता है हमारा transmission automatic का सो यह है CVT इसके अंदर जो है sports mode भी आता है यहाँ पर Honda City के अंदर इसके अंदर अब क्या है यहाँ पर आप देख सकते हैं सब सुपर एक लिकार P P का मतलब होता है पार्क मोड जब भी आप अपनी गाड़ी को खड़ी करके जा रहे उतर के तो आपको अपनी कार को इस पे करना पड़ता है अगर आप P पे नहीं करते तो आपकी कार के जो इन्फोटेंट में सिस्टम भी है कुछ भी जब प्रपरली बंद नहीं होता वो मैं आपको भी करके दिखाता हूँ जैसे पहले मैं कार का जैसे यहाँ पर मैंने कार को पहले बैटरी मोड पर डाल दिया है और यहाँ पर बैटरी मोड पर डाला भी मैंने अक्सेसरी मोड पर जो होता है तो आप मैंने जैसे मालव सको यहां पर Neutral करीा Neutral करने के बाद, न्यूटर्ल कर दी आ Neutral के बाद, अगर मैं यहां पर बटन को प्रेस करता हूं तो यहां पर आप आप देख सकते हैं मीटर में फिल वह इताigner, इसको qn fa converted करो इसको न्यूट्रल पर जोड़ दिया आपने P पर करो और यहां पर भी आप देख सकते कि इंफोटेमिन शिस्टम बंद नहीं हुआ है लाइट भी हाँ पर बिलिंक कर रहे हैं मतलग कार भी बंद नहीं हुए देखो इंफोटेमिन शिस्टम ओन हो गया है तो इसको कैसे बंद करना होता है हमें कार को जह है ब्रेक दबाके पर करा और उसके बाद जो है दुबारा बटन दबाया अक्सेसरी मोड पर आगया फिर और अब कार बंद तो कार जो है वो लॉक ती पर ही होगी जब भी आप करना जाओगा अगर आपकी चाबी वाली कार है जिसमें की लगती है वो भी की बाहर नहीं आएगी जब तक आप कार को पी पर नहीं छोड़ोगे यह सिरफ फरक आता है एमट के अंदर एमट के अंदर पी नहीं होता उनके अंदर सिर्फ न्यूटरल होता उसके अंदर न्यूटरल पर ही कार को छोड़नी पड़ती है उसक तो उसके बाद आता है आर आर मतलब है रिवर्स तो सबसे पहले यह है कि लिवर है तो यह लिवर भी अलग लगाते हैं जैसे टोयटा के अंदर हम देखें तो उनके अंदर एक डिफरेंट टेप का लिवर आता वो श्ट्रेट भी नहीं होता वह थोड़ा टेड़ा मेड़ा स थे कह देख़ो तो यहां पर इधर एक बटन हगा हुआ है जिसको हमें प्रेस DO रहिते हो तो ये इस बटन को प्रेस करके जो हैं कर सकते हैं यां प становится न्यौटा पड़ता है एक चले हं तो इस लिए यह उनमें ऐसा नहीं आता फिर उसके बाद यहां पर आता है एन का मतलब होता है न्यूट्रल मोड कि अगर आप जैसे कभी की साइड पर आपने रोक के ऐसी कुछ देर के लिए रुके हो यह कभी भी नॉट्रल नॉमल में करते हैं यह वैसे ही सेम नूट्रल इसके अंदर है फिर है डी, डी का मतलब है ड्राइव, मतलब जब आपने सीदी चलानी एक कार को तो डी पर डालो और कार चलाओ यह बेसिक इस ट्रेट आगे चलाने के लिए होती है यह पीछे के लिए हो गया और यह सबका अलगा लोग होता है यही पर सपोर्टस मोड़् दिया हुआ है तो यह जो है लिवर सीधा डीप आने के बाद आप इसे sports mode में सीधा डाल सकते हैं ड्राइब करने के लिए कुछ cars के अंदर क्या होता है डीप होता है और साथ में यहाँ पर tiptronic function भी आते हैं जिसका आप इसके थूरू जो है सबस्क्राइब करते हömं यहार मैं रर्点 पर करें ग्राइब करें अझार रहे हैं तो जो अइसा पीछे नी भूब्त पड़ेगा मुसर नयुम्ट चैनल का पड़ेगी तो एशे इसे नहीं आएगी जो फॉर्स टाइम में इस यूज़ँ गब्टन पर पड़ेगा reverse से neutral आजाएगी neutral से D चलीजाएगी बिना बटन की भी चली जाते पर होता है कि प्रेस करीद आप देके बाद भी पीछे नहीं जाएगी बिना बटन के पीछे नहीं जाएगी और D से अगर आप गार चला रहे हो तो आप S-Pay कर सकते हो simply गाड़ी को चलाते समय भ बिना रोके पूरी गड़ी रुकी नहीं और सीधा जग इसको रिवर्स गेर में डाल दिया तो यह चीज नहीं करना ECS से जो है ट्रांजबीशन को बहुत बुरी तरह असर पड़ सकता है उसके पार्ट जो एक दर से टकराते हैं तो वो चीज हमें नहीं करने होती पूरी कार को स्टॉप करने के बाद ही आपने कुछ भी इनमें चेंजिस करने है एकसेप्ट स्पोर्ट मोड में अब डी में कार चल रही है तो स्पोर्ट मों में जलती कार में डाल सकते हो पर बाक्यों में अगर आपने डी से नीव्टरल तो कहर कोई करेगा नी उसमें तो ऐसा कुछ है नी रिवर्स नहीं कर सकते न na नेखाए नहीं किया स्पाइब दितिका को तो इसके बाद अगर बात करें यहा पे जैसे समीन पर यहां पर आटायते शूर्प यह पिछे निपकर नें बटन इन्हें कहरें पैडल शिफ्टर यहां पर यह इधर भी है यह प्लस है इस साइड माइनस है इनसे क्या होता है कि जैसे ट्रिप्रानिक फंक्शन है वो तो नीचे गेर लिवर पे है उसे हाथ हमें स्टेरिंग विल जा हटाना पड़ता है यहीं से आप सीधा गेर चेंज कर सकते हो तो इससे माइनस हो जाएगा बस आपको बटन तो बाना है चलती गाड़ी में डी में और गेर चेंज हो ज जाते है sports mode पूरा अच्छे तरीके से मैंने आपको उसमें समझा रखा है तो अब यहां पर हम बात करें कि कैसे करना है तो हमने जैसे कार के अंदर बैठ गे मेरे आपको जैसे मताया है लेफ्ट लेग को यूज नहीं करना और आपको जब भी गेर चेंज करना आपको ब्रे बिना दबाय कभी भी इसमें गेर चेंज नहीं होते हैं तो यहां पर मैंने ब्रेक प्रेस करी और यहां पर अगर मीटर में देखेंगे तो उपर यहां पर भी मेंशन होता है कि आपको कुण से गेर में है सब में आज कल में लग जैसे मैं रिवर्स में आ गया तो आर लिखा गया न्यूटरल तो न्यूटरल डी एस यह सारे के सारे आ जाते हैं यहां पर यहां पर अगर हम चेंज करें तो जैसे मालों यहां पर पी पर खड़ी है हमारी काड़ी अब हमने कैसे इसको चलाना है पहले ब्रेक दबाई ब्रेक दबाने के बाद इसको हमने पहले रिवर् एक छोड़ोगे तो आप देखो यहाप ऐप अपने आप जोए मूव कर रही है मैं यहाप पर कोई एक्सलेटर नी जैरा थोड़ इसी ब्रेकिंग ले रहा हूं को कि रोड अच्छी नहीं है तो आप अपने आप आगे बढ़ रही है यह मेरे अपड़ा है तो अब जासे मैं रिवर्स पर डालता हूं तो यह देखो मैंने पैर दोनेमो डाली है और कार खूरमव कर रही है इसे कहते हैं डिग टॉपले हम्षे कर भीनों में इक्जलिटर के एक्षी तो उच्छीश पहले से दी आ होता है पर अपने चलने लग जाएगी तो थोड़ी बोज यह से खोड़ी बंपर ट्राइफिक में थोड़ी थोड़ी आगे बढ़ती है तो आप सिंप्ली ब्रेक छोड़ो ब्रेक दबाराब वापिस दबालो जब आपके कार को रोकने जरूत तो आक्सिलेटर के जुरूत नहीं पर करी बस आप देख से पहर रटाओ और अपना गाड़ी चल लग गई चलाने लग जाओ नौमली सेम होता है अगर आपने विवर्स करनी है तो सिंप्ली आर पर करा कैमरा हो रहा है तो वह भी ओन हो गया और सिंप्ली आप रेस देखें करने की कोई टेंशन नहीं है अब यह аться किसी और की निंदर कर सकते हैं अंदर हम कार स्टाट कर सकते हैं तो अब जैसे अम यहां पर मैं कार को में बंद कर देता हूं 2श कार मेने यह दिया पर लाने के बस यह light बंद हो रही है और वापेस हो वहीं कुछ भी नहीं सामने वेर्बार warning आ रही है और यह इसका मतलब यह होता है कि आप जो है अपनी कार को या तो neutral में start कर सकते हो या P पर start कर सकते हो उसके लावा किसी में भी कार start नहीं होगी अब जैसे मैंने न्यूटरल कर दिया, ब्रेक दबा रखे है दबाऊंगा, तो car start होगी, same P के case में है, P में भी car start होगी और neutral में, उसके लावा अगर अगर आप reverse mode पर डाल दो पहले गेर, R पे लगा दो, तो car start नहीं होगी D पर लगा तो car start नहीं होगी और S का मैंने आपको बता दिया चलती car के अंदर simply button दमाने की जोट पड़े कि बिना button के नहीं होगा चलती गाड़ी में आप D से S पे switch कर सकते easily अगर आपको थोड़ा भगानी sports mode में क्या हो जाता है कि basically gears जो है वो जादा hold करके रखता है थोड़ा late gear change होते हैं तो सब्सक्राइब पर्फॉर्मेंस ज्यादा अच्छी आ जाती है तो बस यह होता है ब्लो मोड मतलब आप जासे पहाड और पर चाहते है आप चाहते कि मेरी कार जो लोइर गेर्ड़ चोटे के इस फर्स और सेकेंड पर ये जाये ही ना जैसे आप शोड़ी चड़ाई कर रहे हो तो उस टाइम पर वो काम आते हैं आप वो यूज कर सकते हैं ऐसे D1, D2, D3 होता है उसी पर्टिकुलर गेर में रहती है गारी अगर आप D1 पर लगा दिया आपने तो उसी में पर्टिकुलर ली चलती रहेगी साथ में आपको मैंने शिफ्टिंग भी होती है वो मैं भी आपको आगर जाके दिखाता हूं कि कैसे है फिर आपको स्क्रीन पर आपको दिखर होगा कि कैसे वो शिफ्टिंग करके ब्रडबर यूज हो जाता है वोग तो नदेक्स में словरा दिखर होता है वा तो 75 metric अंदर बेसिक निउटरल होता है R होता है D होता है Drive और D के साथ Manual mode होता है M वो उसमें प्लस माइनस लिखे होता है गेर शेंज करने का उनके अंदर बेसिकली क्या होता है आम Manual mode पे डालके जो है वो जैसे आप हिली एरिया पे हो चड़ाई बगरा जो है वो थोड़ी राकते हैं ज्यादा कुछ फरक नहीं है आपको बिसे लाक्सलेटर देना सेम और ब्रेक दबानी है और कुछ भी फरक नहीं है अगर आप कोई वीडियो पसंद आई हो तो इस वीडियो को लाइक जरू कीजेगा अगर आप ऐसी वीडियो और देखना चाते हैं तो मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब जरू कीजेगा थैंक यू